नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में OnePlus Nord C E two Lite five G versus Samsung Galaxy F twenty three five G का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो टू लाइट फाइव जी में सिक्स पॉइंट फोर सेवन इंच जबकि Galaxy F twenty three five G में सिक्स पॉइंट फाइव टू इंच की लेंथ मिलती है। विड्थ की बात करें तो टू लाइट फाइव जी में टू पॉइंट नाइन एट इंच जबकि Galaxy F twenty three five G में थ्री पॉइंट ज़ीरो थ्री इंच की विड्थ मिलती है। बात करें थिकनेस की तो दोनों फ़ोन में सेम ही ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री इंच की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो टू लाइट फाइव जी में एक सौ पचानवे ग्राम्स जबकि Galaxy F twenty three five G में एक सौ अट्ठानवे ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि सेम जैसा ही है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो टू लाइट फाइव जी में I P S L C D जबकि Galaxy F twenty three five G में टी एफ टी की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही बीस रेशियो नौ मिलता है। डिस्प्ले साइज़ की बात करें तो टू लाइट फाइव जी में सिक्स पॉइंट फाइव नाइन इंचेस जबकि Galaxy F twenty three five G में सिक्स पॉइंट सिक्स इंचेस मिलती है। Display resolution two Lite five G में ten eighty by two thousand four hundred twelve और Galaxy F twenty three five G में ten eighty by two thousand four hundred eight मिलता है। Screen to body ratio two Lite five G में चौरासी दशमलव चार एक प्रतिशत जबकि Galaxy F twenty three five G में बयासी दशमलव पाँच तीन प्रतिशत मिलता है। बात करें पी पी आई डेंसिटी की तो टू लाइट फाइव जी में चार सौ एक पिक्सेल प्रति इंच जबकि Galaxy F twenty three five G में चार सौ पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि मोबाइल फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो टू लाइट फाइव जी में तीन कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा, डेप्थ कैमरा और आखिर में मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है। और Galaxy F twenty three five G की बात करें तो इसमें भी हमें तीन कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो टू लाइट फाइव जी में आठ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और Galaxy F twenty three five G की बात करें तो उसमें सात डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो दोनों फ़ोन में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि चार डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम C P U, G P U, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले सी पी यू, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। जी पी यू दोनों फ़ोन में सेम ही एड्रीनो सिक्स हंड्रेड नाइनटीन देखने को मिलता है। चिपसेट की बात करें तो टू लाइट फाइव जी में Qualcomm Snapdragon six hundred ninety five और Galaxy F twenty three five G में Qualcomm Snapdragon seven hundred fifty G मिलता है। बात करें रैम की तो टू लाइट फाइव जी में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें छह गीगाबाइट आठ गीगाबाइट की रैम मिलती है, जबकि Galaxy F twenty three five G में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें चार गीगाबाइट छह गीगाबाइट रैम मिल जाती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो दोनों फ़ोन में सेम ही दो वेरिएंट देखने को मिलता है और दोनों फ़ोन में सेम ही एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट की स्टोरेज मिलती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी दोनों फ़ोन में अप टू वन टेराबाइट है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में एंड्रॉयड we twelve देखने को मिलती है। बैटरी की बात करें तो दोनों फ़ोन में पाँच हज़ार एम ए एच देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही दो कलर्स ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो टू लाइट फाइव जी में दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि छह गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस, आठ गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ इक्कीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस में मिल जाता है। वहीं अगर बात करें Galaxy F twenty three five G की तो उसमें दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि चार गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस, छः गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो OnePlus Nord C E two Lite five G में आठ फ़ायदे और एक नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें Samsung Galaxy F twenty three five G की तो उसमें सात फ़ायदे और सात नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में टू लाइट फाइव जी आगे है, मेन कैमरा में टू लाइट फाइव जी आगे है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में Galaxy F twenty three five G आगे है।
दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Moto G five G है, दूसरा Oppo F nineteen Pro Plus five G है, तीसरा Realme Narzo thirty five G है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Realme eight five G है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।